जो मुकशमीर में मिली जबरदस्त जीत के बाद उमर अबदल्ला ने धारह 370 की बहाली पर बयान दिया है 1370 के मुद्धे पर उमर अबदल्ला ने कहा कि धारह 370 हटाने वालों से बहाली की उमीद नहीं कि जा सकती ऐसी उम्मीद भी करना जुनिता के साथ धोके बाजी होगी हमारी कोशिश हमीशा जंदा रहेगी हम कभी धारा 370 पर खामोश नहीं रहेंगे हुकूम मत बदलेगी तो हम बैट कर बात करेंगे हमने कभी ये नहीं कहा कि हम 370 पर खामोश रहेंगे या 370 हमारे लिए अब मुद्दा रहा नहीं लेकिन हम लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए भी तयार नहीं है उन लोगों से उमीद करना जिन लोगों ने 370 हम से लिया कि हम उन्हीं से वापस हासल करेंगे वो बेवकूफी है वो लोगों को दोखा देने के बराबर है हम लोगों तो दोखा देने के लिए तयार नहीं है अमीद करेंगे कि आज नहीं तो कल मुलक में हकूमत बदलेगी निजाम बदल जाएगा ऐसी हकूमत आएगी जिसके साथ हम बैठके इस मुद्धे पर बात कर सकेंगे और कुछ न कुछ जमू कश्मीर के लिए हासिल कर सकेंगे